नमस्कार, मैं गोपाल और आप देख रहे हैं gopal Pandit Ji. आज हम चर्चा कर रहे हैं Vahan Pujan कैसे करें। पिछले बहुत दिनों से बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं इस पर, इसलिए यह वीडियो बनाना आवश्यक नहीं बल्कि परम आवश्यक हो गया। अभी आज भी एक कमेंट आया था कि पंडित जी हम बहुत दिन से कह रहे हैं आप इस पर वीडियो नहीं बना रहे हैं। वीडियो ना बनाने का कारण ये था, हम सोच रहे थे कि लाइव करके आपको दिखाएं कि इस प्रकार से Vahan Pujan करवाया जाता है, लेकिन ऐसा कोई कैंडिडेट मिला नहीं जो लाइव करवा के पूजा करवा सके, क्योंकि लाइव दिखाने की परिस्थिति भी अच्छी होनी चाहिए ना। अब पता चला अंधेरा है तो ठीक नहीं रहता, इसलिए मैं आप लोग को ऐसे ही बताने का प्रयास करता हूँ। आप अपना दिल दिमाग यहीं लगा करके अच्छे से सीखने का प्रयास करिए। उम्मीद करता हूँ कि आप सीख जाएंगे। यदि आप लेट करके वीडियो देख रहे हैं, सर्वप्रथम बैठ जाइए, एक कॉपी और पेन हाथ में ले लीजिए। आवश्यकता पड़े तो कुछ मंत्र श्लोक आप लिख लीजिए, याद करिए, ठीक है। और उससे पहले यदि आप gopal Pandit Ji यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको समय समय पर इसी प्रकार कर्मकांड ज्योतिष संबंधित ज्ञान देता रहता हूं। जो कुछ भी चाहिए नीचे कमेंट में कमेंट करिए, थोड़ा समय लगेगा लेकिन मिल जाएगा। तो आप लोगों को बता रहे हैं आज Vahan Pujan कैसे करें। Vahan Pujan करवाना बहुत सरल है, इसमें कुछ विशेषता आप समझ लीजिए बस। विशेषता ये है कि Vahan Pujan होता क्यों है और पूजन किसका होता है। तो वाहन को हमारे यहाँ पर सनातन धर्म में लक्ष्मी स्वरूप माना गया है। वाहन चलता किससे है? एक ऐसी अदृश्य शक्ति से चलता है जो दिखती नहीं है, जैसे इंजन। इंजन वाहन में तो दिखता नहीं कि ये इंजन रखा है, इंजन चल रहा है, नहीं, इंजन बोलता जरूर है, आवाज़ जरूर आती है, लेकिन इंजन दिखता नहीं है, इसलिए उसे हम लोग अदृश्य शक्ति मानते हैं। और सनातन धर्म में अदृश्य शक्ति या शक्ति का जो दायित्व दिया गया है वो माँ भगवती को दिया गया है। माँ भगवती श्री महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती जी को हमारे यहाँ पर शक्ति स्वरूप माना जाता है, इसलिए Vahan Pujan में माँ भगवती का ही पूजन होता है। किनका कहाँ कैसे पूजन करवाया जाता है ये आपको बताऊं। उससे पहले आप जब भी Vahan Pujan करवाइए तो वाहन का जो मुख होना चाहिए वो पश्चिम की तरफ होना चाहिए। पूजन करने वाला का मुख फिर किधर हो जाएगा? पूरब की तरफ, ठीक। तब पूर्व की तरफ मुख करके पूजन करने वाला खड़ा हो जाए, उसके ऊपर एक दीपक जला करके साइड में पहले रख दीजिए। जब तक पूजन करे तब तक दीपक जलता रहे, ठीक। जल छिड़किए, जो पूजन करने वाला है उसके ऊपर जल छिड़किए, आचमन करिए, पवित्री इत्यादि धारण करवाइए। उसके बाद संकल्प करिए, हाथ में कुछ अक्षत जल और द्रव्य लेकर के संकल्प करेंगे। संकल्प का मंत्र भी आपको मैं संकल्प पढ़ के बता दे रहा हूँ, क्योंकि संकल्प में आप लोगों को समस्या होती है, इसलिए संकल्प मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा शॉर्टकट छोटा सा संकल्प बताऊंगा, क्योंकि Vahan Pujan में बहुत ज़्यादा समय लोग नहीं दे पाते हैं, खड़े खड़े पूजन करते हैं। उससे पहले समझ लीजिए कहाँ पर किसका पूजन होता है। माँ भगवती श्री महाकाली का पूजन जो होता है वो टायर में होता है, चक्का जिसे बोलते हैं, ठीक है। टायर के टायर में थोड़ा सा जल, चंदन, कुमकुम इत्यादि लगाते हैं और टायर के नीचे दो नींबू रखा करते हैं, ठीक है। बलि स्वरूप में माँ काली क्या है, उग्र देवी है, इसलिए इनको बलि दी जाती है नींबू की, ठीक। इसके बाद जो माँ भगवती होती हैं लक्ष्मी जी, लक्ष्मी जी का पूजन कहाँ होता है? इंजन में होता है, उनका स्थान इंजन में दिया गया है। अब इंजन या मशीनरी दिखाई तो देती नहीं गाड़ी में, क्योंकि ऊपर से उसमें जो है कवर लगा रहता है, तो इंजन के ऊपर पूजा करते हैं आगे साइड, ठीक है, वही मुख्य पूजन होता है। क्योंकि गाड़ी को जो हम मानते हैं ना, वो लक्ष्मी स्वरूप मानते हैं। कोई भी हमारे यहाँ वाहन होता है उसको हम लक्ष्मी स्वरूप ही मानते हैं, इसलिए इंजन में मुख्य पूजा की जाती है। इसके बाद माँ भगवती श्री सरस्वती जी का जो स्थान होता है वो ड्राइवर की हैंडल, स्टीयरिंग और सीट में होता है, क्योंकि ड्राइवर की जब बुद्धिमती सही रहेगी तब तो अच्छे से गाड़ी चलाएगा। इसलिए हम लोग ड्राइवर की सीट में और ड्राइवर की हैंडल वहाँ पर पूजन करते हैं। ये तीन जगह पर पूजन करते हैं। पूजन करने का सिस्टम आपको बता दिया। खड़ा होकर के आचमन इत्यादि जो शुरुआत करते हैं पूजन का। यदि आपसे एक भी पूजन करवाना नहीं बनता है तो आप सर्वप्रथम जाइए और पूजन कैसे शुरू करते हैं या पूजन कैसे प्रारंभ करें, gopal Pandit Ji यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो वीडियो मिलेगा, इसको आप देख लीजिए सर्वप्रथम, उसके बाद फिर आगे आप इसको समझिए।
तो चलिए ध्यानपूर्वक अब जो है आप संकल्प को लिखते जाइए और देखते जाइए। बहुत छोटा सा संकल्प, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। हमने शॉर्टकट में लिखने का प्रयास किया है। ये जो संकल्प यहाँ से यहाँ तक का है, यहाँ से यहाँ तक संकल्प है, इसे हम प्रत्येक पूजन में बोला करते हैं। इसे एक बार मैं बोल दे रहा हूँ, इसे आप ध्यानपूर्वक लिख लीजिए, ठीक है। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री विष्णोर्विष्णोर्विष्णुः नमः। अद्य ब्रह्मद्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराहकल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलिप्रथमचरणे जम्बूद्वीपे भारतवर्षे भरतखंडे आर्यावर्तान्तर्गते ब्रह्मवर्तैकदेशे पुण्यप्रदेशे। अब आप जिस प्रदेश में हैं उसका यहाँ नाम लें, जैसे मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, ठीक, उत्तर प्रदेशे, उसके आगे अमुक जनपदे, यहाँ पर जो जगह है तो वहाँ पर जिस जनपद अर्थात ज़िले से आप हैं उस ज़िले का नाम लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं जबलपुर, नागपुर, किसी पुर से हूँ, कानपुर, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, जबलपुर जनपदे, फिर अमुक नगरे, जिस नगर के अंतर्गत हैं। जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए मैं जहाँ पर हूँ इसका नाम है शंकरगढ़, ठीक, शंकरगढ़ नगरे अमुक ग्रामे, जिस गांव के अंतर्गत हैं आप, ठीक। तो मैं इस समय जिस गांव में हूँ मान लीजिए उसका नाम है प्रतापपुर, ठीक, प्रतापपुर ग्रामे। इसके आगे फिर अब आप पंचांग में आ जाइए। पंचांग यदि आपसे देखने बनता है तो वहाँ पर देखिए कौन सा संवत्सर चल रहा है, कौन सी ऋतु चल रही है, कौन सा मास चल रहा है, कौन सा पक्ष, वार, समय इत्यादि सब, ठीक है। चलिए, तो इस समय कौन सा संवत्सर चल रहा है, नल, ठीक, नल नाम ध्येय संवत्सरे शिशिर ऋतौ, जो ऋतु चल रही है उसे बोलिए, माघ मासे पक्ष, कौन सा पक्ष चल रहा है? शुक्ल पक्षे, तिथि कौन सी चल रही है? मान लीजिए आज द्वितीयायाम महाशिव पुण्यतिथौ, ठीक है। फिर दिन कौन सा दिन है आज? मान लेते हैं आज कोई सा दिन, उस दिन जिस दिन आप संकल्प बोल रहे हैं उस दिन जो भी दिन है वो बोलेंगे, ठीक। आज हम मान लेते हैं यहाँ पर शनिवासरान्वितायाम, यह शनिवासरे, ठीक, शनिवार। इसके बाद फिर बेलायाम, तो यहाँ जो जगह छुटी है वहाँ पर आप जो समय पूजा करा रहे हैं, जैसे मध्यान्ह काल वेलायाम, अपराह्न काल वेलायाम, यह भी सुबह सुबह करा रहे हैं तो क्या बोलेंगे? प्रातः काल वेलायाम, ठीक। आगे फिर अमुक गोत्र, जिस जजमान का पूजन कराए ना उसके गोत्र का नाम लेंगे। फिर अमुक नाम नाहम, उस जातक का नाम लेंगे, ठीक। फिर इतना करने के बाद आपको बोलना है श्रुति स्मृति पुराणोक्त वेदोक्त फल प्राप्तये अस्य नवक्रीत, नवक्रीत मतलब नया खरीदा हुआ, ठीक। अमुक वाहनस्य, जो वाहन हो उसका जो नाम हो वहाँ यहाँ पर नाम ले सकते हैं, ठीक। दीर्घकाल पर्यंतम निर्विघ्न रूपेण अबाधगत्या संचालनार्थम वाहनेनानेन सुख सौविध्य यशः कीर्ति लाभादि प्राप्तये श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वतीनां वाहनाधिष्ठातृदेवतानां वाहनेस्मिन् यथा भक्ति यथाशक्ति आवाहनम आवाहनपूर्वकं प्रतिष्ठापूजनं च करिष्ये। बहुत साधारण सा ये संकल्प हमने लिखा है, बहुत आराम से एक एक शब्द बोल करके आपको बताया। केवल इतना ही लिख लीजिए, आप कुछ भी नहीं जानते, सेम का सेम आराम से वीडियो रोक रोक करके कॉपी पेन में लिख लीजिए और सेम ऐसे बोल दीजिए। उसके बाद लास्ट में ये मंत्र बोल दीजिए, ओम जज्जाग्रतो दूरमुदैति दैवं तादुषप्तृष्यातथैवैति दूरंगमं ज्योतिखां ज्योतिरेकं तन्मे मनः शिवसंकल्पमस्तु संकल्पसिद्धिरस्तु। इतना बोल करके संकल्प कर लीजिए।
संकल्प मैं आपको बता दिया हूँ, इसी प्रकार से संकल्प बोलना है। और तीन मैं भगवती श्री महाकाली महालक्ष्मी और महासरस्वती जी का ध्यान मंत्र बता रहा हूँ, तीनों लोगों का। इनको बोल करके आप प्रार्थना करिए, ध्यान करिए।
ये महाकाली महालक्ष्मी और महासरस्वती का ध्यान जो है इसे मैं बोलता हूँ, आप एकदम आराम से लिखिए और लिख कर बोलने का प्रयास करिए। ये जो ध्यान मंत्र आपके सामने दिख रहा है, ये ध्यान मंत्र कहीं बाहर विदेश से नहीं आया है, ये सब कुछ दुर्गा सप्तशती में लिखा हुआ है। दुर्गा सप्तशती जो है विशेष रूप से उसकी देवी महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती है, वहीं से इसे मैंने लिखा है। क्यों? क्योंकि जब आप इसे पढ़ेंगे तो कभी दुर्गा सप्तशती पढ़ेंगे तब भी आपको ये काम में आ जाएगा, ठीक। और दुर्गा सप्तशती पढ़े होंगे तो इसे पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं होगी। चलिए आराम से ध्यानपूर्वक अब आप इस मंत्र को सुनिए केवल, ठीक। लिखने के लिए आप दुर्गा सप्तशती उठा करके वहाँ से लिख लीजिएगा। एक है पहले अध्याय का, दूसरा है दूसरे अध्याय का और तीसरा है पांचवें अध्याय का। ये महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती को समर्पित ध्यान है। तीन चरित्र होते हैं दुर्गा सप्तशती के, तीनों चरित्र का ये ध्यान है, ठीक। चलिए महाकाली का ध्यान हम बोलते हैं, ध्यान पूर्वक सुनिए। खड्गां चक्रगदे सुचापपरिघां शूलं भुशुण्डिं शिरः शङ्खं सन्दधतीं करे त्रिनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलास्माद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तोत्सपिते हरौ कमलजो हन्तुं मधुं कैटभम्। इसी प्रकार से महालक्ष्मी जी का ध्यान है, उसे भी सुनिए। अच्छा स्रक्वरशृङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकां दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनं शूलां पाशसुदर्शने च दधतीं हस्ते प्रसन्नाननां सेवे सैरभमर्दिनीमिह महा लक्ष्मी लक्ष्मीं सरोजस्थिताम्। और लास्ट में माँ भगवती श्री सरस्वती जी का ध्यान है, जो कि पंचम अध्याय का है, इसे भी सुनिए। घंटा शूलहलानि शङ्खमुसले चक्रं धनुसायकं हस्ताब्जैर्दधतीं घनान्तविलसत् सीतां सुतुल्यप्रभां गौरी देह समुद्भवान् त्रिजगता माधारभूता महा पूर्वामत्र सरस्वतीमनुभजे शुम्भादिदैत्यार्दिनीं। श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वत्यै नमः। इस प्रकार से ये ध्यान है और ध्यान प्रार्थना इस मंत्र से करें। बाकी पूजन आप जानते हैं बहुत सरल है। उसी प्रकार से हल्दी चंदन कुमकुम इत्यादि लगा करके पूजन करवा देना, ठीक।
आप बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो, इससे कुछ सेवा हेल्प मदद हो पाई हो तो आप अपने इस प्यारे से YouTube channel Gopal Pandit ji YouTube channel को सब्सक्राइब करें और जिनको आवश्यकता है उनके पास शेयर करें। फिर मिलता हूँ किसी नई और अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, राधे राधे।